Welcome back to VIKAS LIFESTYLE. आज हम खड़े हैं कोरियन क्रॉसओवर इलेक्ट्रिक SUV के सामने, जिसका नाम है Hyundai Kona। सिर्फ इलेक्ट्रिक में एक ही मॉडल आता है Premium, जिसकी एक्स शोरूम कॉस्ट है तेईस लाख चौरासी हज़ार रुपये। इंश्योरेंस, आरटीओ और अदर चार्जेस मिला के ऑन रोड प्राइस है पच्चीस लाख उन्नीस हज़ार चार सौ चौवन रुपये। 39.2 किलोवाट की लिथियम आयन पॉलीमर बैटरी मिलेगी आपको कोना में, जिसको फुल्ली चार्ज करने के लिए एक portable charger मिलेगा 2.8 किलोवाट का, जो 19 घंटे में चार्ज करेगा। 7.2 किलोवाट का एसी wall-box charger आपके घर में इंस्टॉल किया जाएगा, जो 6 घंटे 10 मिनट फुल्ली चार्ज करेगा। डीसी फास्ट चार्जिंग स्टेशन में आपको डीसी क्विक चार्जर मिलेगा सीसीएस टाइप 2 50 किलोवाट का, जो आपकी कार को 57 मिनट में चार्ज कर देगा। 8 साल 1,60,000 किलोमीटर की बैटरी की वारंटी मिलेगी आपको। 3 साल अनलिमिटेड किलोमीटर्स की कार की वारंटी मिलेगी। 24/7 रोड साइड असिस्टेंट की फैसिलिटी भी मिलेगी। Vehicle to vehicle charging support का भी ऑप्शन है 4 शहरों में, दिल्ली, मुंबई, बैंगलोर और चेन्नई। फुल चार्ज करने में ड्राइविंग रेंज है 452 किलोमीटर। यहाँ मिलेगा आपको bi function automatic LED headlamps, auto levelling function, cornering lamps, LED DRL, positioning lamp के साथ में। सुपीरियर एरोडायनेमिक्स के लिए modern clean integrated front grille है। हेडलैम्प्स के ऊपर मिलेंगे आपको स्टाइलिश एलईडी डीआरएल इंडिकेटर के साथ। यहाँ मिलेगा क्रोम फिनिश में Hyundai का लोगो, फ्रंट बोनट पे design, dual wiper, dual washer का सेटअप। यहाँ मिलेगा आपको roof rails, smart electric sunroof, roof antenna, electrically adjustable electric folding heated outside mirrors हैं एलईडी टर्न इंडिकेटर के साथ में। फेंडर्स पे मिलेगा ब्लू ड्राइव का लोगो, ब्लैक कलर में साइड सील मोल्डिंग मिलेगी। 4180 एम एम यानी 4.2 मीटर लेंथ है, 1800 एम एम यानी 1.8 मीटर विड्थ है, 1570 एम एम यानी 1.5 मीटर हाइट है, 2600 एम एम यानी 2.6 मीटर व्हील बेस है। यहाँ मिलेगा आपको आर सेवनटीन साइज के EV exclusive alloy wheel. Front और रियर में आपको डिस्क ब्रेक मिलेगा। यहाँ मिलेगा आपको side sealed moulding, keyless entry, body colour door handles हैं। एलॉयज के बीच में Hyundai का लोगो मिलेगा। फ्रंट में मैकफर्सन स्ट्रट, रियर में मल्टी लिंक सस्पेंशन मिलेंगे। वाइट, सिल्वर, मैरीना ब्लू का भी ऑप्शन है। dual-tone में ब्लैक रूफ के साथ में पोलर वाइट कलर का ऑप्शन मिलेगा। dual-tone के लिए ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ आपको अलग से देने होंगे। यहाँ मिलेगा rear fog lamp, rear parking sensor, skid plate. यहाँ नीचे मिलेगी आपको लिथियम आयन पॉलीमर बैटरी। यहाँ मिलेगा आपको इलेक्ट्रिक की बैजिंग। यहाँ मिलेगा आपको LED tail lamp, chrome finish में Hyundai का लोगो, रियर वाइपर वॉशर के साथ। यहाँ मिलेगा क्रोम फिनिश में कोना की branding, rear defogger, rear spoiler, high mount stop lamp. Safety features में मिलेंगे आपको 6 airbag, ABS with EBD, electronic stability control, vehicle stability management, hill assist control, reverse parking sensor, rear camera with dynamic guidelines, rear fog lamp, tyre pressure monitoring system, high line, automatic headlamps, headlamp escort function, all four disc brake, centre locking, impact sensing auto door unlock, speed sensing auto door lock, rear defogger with timer, seat belt reminder driver and passenger side, high speed alert, seat belt pretension driver and passenger side, engine immobiliser, ISOFIX child seat, virtual engine sound system.
Electronic dual channel horn, burglar alarm जैसे सेफ्टी फीचर्स मिलेंगे। की फॉर्म में मिलेगा आपको लॉक, अनलॉक और बूट ओपन करने के लिए ऑप्शन। चार ड्राइव मोड्स हैं, Eco, Eco Plus, Comfort और स्पोर्ट्स। आइए बूट ओपन करके देखते हैं। यहाँ आपको मिलेगी 538 लीटर की बूट स्पेस। यहाँ मिलेगा यूटिलिटी स्पेस। यहाँ मिलेगा एलईडी लाइट के लिए ऑप्शन। और ये है 2.8 किलोवाट का portable charger. इसे आप नॉर्मल वॉल सॉकेट में भी लगा सकते हैं। इसे आप कहीं भी ले जा सकते हैं और 19 आवर्स में चार्ज होगी फुल कोना। यहाँ मिलेगा आपको आर सेवेंटी साइज के spare wheel, first aid kit, tool kit. आइए बूट क्लोज करते हैं। इसके थ्रू आप बूट को क्लोज कर सकते हैं। आइए पीछे के पैसेंजर साइड डोर खोल के देखते हैं। ब्लैक कलर डोर पैड्स मिलेंगे। यहाँ मिलेगा आपको speaker, bottle holder, power window के control, utility space, door arm से leather finish, metal inside door hand. यहाँ मिलेगा आपको black leather upholstery, ISO fix child seat mounting मिलेगी। और ऐसे दिखती है रियर की सीट्स। यहाँ मिलेगा आपको तीन एडजस्टेबल हेडरेस्ट। आर्मरेस्ट में मिलेगा आपको दो glass holder. Driver and co driver seats के पीछे पॉकेट का ऑप्शन मिलेगा। फ्रंट सीट्स के नीचे रियर वेंटिलेशन डक्ट है। ड्राइवर सीट्स के पीछे पॉकेट का option. Height adjustable driver seats है। यहाँ मिलेगा आपको एलईडी रीडिंग लाइट्स, ग्रैब हैंडल। और ऐसे दिखता है Kona Electric का dashboard. Leather wrapped steering wheel मिलेगा। सॉफ्ट टच पैड है डैशबोर्ड पे। आइए ड्राइवर साइड डोर खोल के देखते हैं। यहाँ मिलेगा आपको black colour door paddings, speaker, bottle holder, power window के कंट्रोल्स, लॉक अनलॉक करने का बटन, ओआरवीएम के कंट्रोल्स, यूटिलिटी स्पेस। यहाँ भी speaker, metal inside door handles. यहाँ मिलेगा आपको tyre pressure information, ten way electrically adjustable driver seats है, six way manually adjustable front passenger seats मिलेगी। और ऐसे दिखती है आगे की सीट्स। ब्लैक लेदर अपहोल्स्ट्री है, एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलेंगे। यहाँ मिलेगा एयर बैग की स्टिकर। फ्रंट की सीट्स में वेंटिलेशन और हीटिंग भी मिलेगी। और ये है tilt and telescopic steering wheel, metal pedals हैं। यहाँ मिलेगा बोनट खोलने के लिए fuse box, V E double S virtual engine sound, traction control के बटन। यहाँ मिलेंगे लाइट के कंट्रोल, एसी वेंट्स। आइए ड्राइवर सीट से बैठ के देखते हैं। आर्मरेस्ट के अंदर काफ़ी स्पेस मिलेगा। यहाँ मिलेगा utility space, auto hold, drive modes, ventilated heated के ऑप्शन, इलेक्ट्रिक पार्किंग ब्रेक, दो ग्लास होल्डर। यहाँ मिलेगा आपको single speed reduction gear system, reverse parking, neutral drive के बटन्स। यहाँ मिलेगा यूएसबी, ऑक्स, वायरलेस Charging का ऑप्शन। यहाँ मिलेगा fully automatic temperature control AC, front defogger, rear defogger के लिए ऑप्शन।
दो एसी वेंट्स हैं, हज़ार लाइट और ये है सेवन इंच का touch screen infotainment system. Support करेगा radio, USB, aux, Apple CarPlay, Android Auto. यहाँ मिलेगा ग्लव बॉक्स में काफ़ी space, passenger side vanity mirror. यहाँ मिलेगा आपको लाइट के लिए ऑप्शन। यहाँ मिलेगा आपको sunglass holder, LED reading lights है। यहाँ मिलेगा आपको smart electric sunroof, driver side sun visor, sun visor पे मिलेगा आपको मिरर और लाइट के लिए ऑप्शन। यहाँ मिलेगा आपको leather wrap tilt and telescopic steering wheel, Hyundai का लोगो, फोन वॉल्यूम, इंफोटेनमेंट और वॉइस कंट्रोल। यहाँ मिलेगा आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और cruise control, paddle shifter, light के कंट्रोल्स। यहाँ मिलेगा वाइपर्स के कंट्रोल। और ये है डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर सुपरविजन के साथ। ये दिखाएगा charging level, speed, outside temperature, trip meter, battery level. यहाँ मिलेगा engine start stop, adjustable steering wheel है। और यहाँ से चार्ज करेंगे इलेक्ट्रिक कोना। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एसी चार्जर और डीसी चार्जर ऑप्शन के लिए। डीसी चार्जर के साथ जीरो टू एट्टी परसेंट कोना आप फिफ्टी सेवन मिनट में चार्ज कर लेंगे। यहाँ मिलेगा आपको परमानेंट मैग्नेट सिंक्रोनस मोटर, जो कि पावर जनरेट करेगा 136 पीएस की, टॉर्क जनरेट करेगा 40.27 केजीएम का। जीरो टू हंड्रेड कार जाने में 9.7 सेकंड का समय लेती है। Single speed reduction gear system है। इसके मेन राइवल्स हैं M G Z S E V, Tata Nexon E V. आपको Hyundai Kona Electric कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में जरूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय। ऑटोमोबाइल से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और सोशल मीडिया हैंडल्स पे फॉलो करें।